Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 31 जनवरी 2021। हमारे दो चैनल्स हैं, पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और SSC CGL Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2020 में भारत का रैंक क्या है, तो इसका सही जवाब था 86। और दूसरा क्वेश्चन था कि भारतीय रेलवे ने हाल ही में किस 3.5 किलोमीटर लंबी मालगाड़ी को चलाने का रिकॉर्ड बनाया है, तो इसका सही जवाब था वासुकी। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए भारत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर क्या है, यानी इंडियाज रियल ग्रोथ रेट क्या है, ये आपको बताना है। सही जवाब है इसका option number A minus seven point seven प्रतिशत। तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 29 जनवरी 2021 को संसद में आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 पेश किया। सर्वेक्षण आमतौर पर केंद्रीय बजट से एक दिन पहले प्रस्तुत किया जाता है। इस वर्ष सर्वेक्षण पहले प्रस्तुत किया जा रहा है क्योंकि बजट के एक दिन पहले रविवार है। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 उन सभी कोविड नाइन्टीन योद्धाओं को समर्पित किया गया है जिन्होंने वास्तव में भारत को बनाए रखने में मदद की है। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में वित्तीय वर्ष 21 के लिए भारत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट है और फाइनेंशियल ईयर 22 के लिए भारत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर आईएमएफ के अनुमानों के आधार पर 11.5% आंकी गई है। अर्थव्यवस्था में वी शेप्ड रिकवरी देखी गई। इस वर्ष का आर्थिक सर्वेक्षण ई बुक प्रारूप में दिया जा रहा है। वित्त मंत्रालय ने दस्तावेज तक आसानी से पहुंचने के लिए एक आधिकारिक आर्थिक सर्वेक्षण ऐप भी लॉन्च किया है। अगला क्वेश्चन देखो, भारत ने हाल ही में किस देश के साथ वर्ष 2021 को पर्यावरण वर्ष के रूप में लॉन्च किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, फ्रांस। तो इंडो फ्रेंच पर्यावरण वर्ष का शुभारंभ 28 जनवरी 2021 को नई दिल्ली में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री यानी minister of environment, forest and climate change Prakash Javadekar और फ्रांस के इकोलॉजिकल ट्रांजिशन मंत्री बारबरा पोम्पिली द्वारा किया गया।
भारत और फ्रांस द्वारा शुरू की गई इस नई पहल के तहत विभिन्न कार्यक्रम पांच मुख्य विषयों पर केंद्रित होंगे। पांच मुख्य विषय हैं जलवायु परिवर्तन, पर्यावरण संरक्षण, जैव विविधता संरक्षण, सतत शहरी विकास, अक्षय ऊर्जा और ऊर्जा दक्षता का विकास, यानी environmental protection, climate change, biodiversity conservation, sustainable urban development and the development of renewable energies and energy efficiency. बात करें फ्रांस की तो इसकी कैपिटल है पेरिस और करेंसी है यूरो एंड सीएफपी फ्रैंक। अगला क्वेश्चन देखो, सरकार ने किस अवधि के लिए 945 करोड़ रुपए की startup India seed fund scheme यानी एस I S F S को मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 2021-25। तो केंद्रीय सरकार ने proof of concept, prototype development, product trial, market entry और व्यवसायीकरण यानी कमर्शियलाइजेशन के लिए स्टार्टअप को वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए startup India seed fund scheme यानी एस I S F S को मंजूरी दे दी है। S I S F S nine forty five crore रुपए के कोष से स्टार्टअप्स को वित्तीय सहायता प्रदान करेगा, जो 2021-25 में पूरे भारत में चयनित इंक्यूबेटरों के माध्यम से वितरित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंध निदेशक यानी एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी यानी स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी। तो मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति यानी ए डबल सी ने तीन साल की अवधि के लिए भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई के नए प्रबंध निदेशक एमडी के रूप में स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। यहाँ तस्वीर में देखिए, इससे पहले स्वामीनाथन जानकीरमन एसबीआई में डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर फाइनेंस थे और अश्विनी कुमार तिवारी एसबीआई कार्ड के एमडी और सीईओ थे। यहाँ आपको ध्यान रखना है कि एसबीआई के एक अध्यक्ष और चार प्रबंध निदेशक होते हैं। दिनेश कुमार खारा बैंक के वर्तमान अध्यक्ष हैं। बैंक के अन्य दो एमडी सी एस सेट्टी और अश्विनी भाटिया हैं। दोनों पद अक्टूबर 2020 से खाली थे। अगला क्वेश्चन देखो, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में किस नए सूचकांक यानी इंडेक्स का निर्माण किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, bare necessities index. तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने 29 जनवरी 2021 को संसद में आर्थिक समीक्षा 2020-21 इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 पेश किया। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 ने पेयजल, स्वच्छता और आवास जैसी जरूरतों की पहुंच में असमानताएं दर्शाने के लिए एक नए सूचकांक बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स का निर्माण किया है।
शहरी और ग्रामीण भारत के बीच असमानताएं मौजूद हैं। केरल, पंजाब, हरियाणा और गुजरात जैसे राज्यों में सबसे अधिक समानता है, जबकि ओडिशा, झारखंड, पश्चिम बंगाल और त्रिपुरा में सबसे कम है। अगला क्वेश्चन देखो, किस देश के पूर्व ओलंपिक रजत पदक विजेता माथियास बो को भारतीय खिलाड़ी चिराग शेट्टी और सात्विक साई राज रैंकी रेड्डी के कोच के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, डेनमार्क। तो भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी चिराग शेट्टी और सात्विक साई राजी रैंकी रेड्डी को टोक्यो ओलंपिक के लिए प्रशिक्षित करने का काम 2012 के डेनमार्क के ओलंपिक रजत पदक विजेता माथियास बो को सौंपा गया है। यहाँ पुनः तस्वीर में देख सकते हैं, सात्विक साई राज और चिराग की जोड़ी वर्तमान में टोक्यो ओलंपिक की दौड़ में नौवें स्थान पर है। बो का एक प्रतिष्ठित युगल करियर है। उन्होंने 2011 और 2015 में दो बार ऑल इंग्लैंड चैंपियनशिप जीता और 2013 विश्व चैंपियनशिप में रजत पदक जीता। बात करें यहाँ पर डेनमार्क की तो इसकी कैपिटल है कोपेनहेगन और करेंसी है डेनिश क्रोन। अगला क्वेश्चन देखो, भारत में कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस यानी एंटी लेप्रोसी डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 30 जनवरी। विश्व कुष्ठ दिवस हर साल जनवरी के आखिरी रविवार को मनाया जाता है ताकि इस बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाई जा सके। इसके साथ भेदभाव और सामाजिक कलंक के नकारात्मक प्रभावों से बीमारी के प्रसार को रोका जा सके। इसकी थीम है beat leprosy end stigma and advocate for mental wellbeing. 30 जनवरी को महात्मा गांधी के शहादत दिवस पर भारत में हर साल यानी 30 जनवरी को कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस मंत्रालय ने राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना जारी की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय। तो पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री यानी प्रकाश जावड़ेकर ने नई दिल्ली में समुद्री मेगा जीव श्रृंखला के दिशा निर्देश और राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना का दस्तावेज जारी किया। इन दस्तावेजों में जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए अंतर क्षेत्रीय कार्रवाई को बढ़ावा देने के तरीके और साधन बताए गए हैं। देश में 7,500 किलोमीटर से अधिक विशाल तटरेखा के साथ समृद्ध समुद्री जैव विविधता है। यह दस्तावेज समुद्री स्तनधारी जीवों और समुद्री कछुओं के संरक्षण के मामलों में कार्रवाई के लिए सरकार और समाज के बीच बेहतर समन्वय के भी सुझाव देता है। अगला क्वेश्चन देखो, कोविड 19 प्रदर्शन सूचकांक में भारत का रैंक क्या है? जिसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी 86। सिडनी स्थित थिंक टैंक लोवी इंस्टीट्यूट द्वारा मूल्यांकन किए गए 98 देशों के बीच कोविड 19 प्रदर्शन में भारत 86वें स्थान पर है।
यूके भारत से बेहतर रैंक 66 पर है और यूएसए का प्रदर्शन सबसे खराब पांच में से एक है। चीन को इस अध्ययन में शामिल नहीं किया गया था और ब्राजील अंतिम स्थान पर है। अगला क्वेश्चन देखो, गणतंत्र दिवस परेड में किस राज्य की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है? तो इसका सही जवाब है option number C, Uttar Pradesh. तो अयोध्या राम मंदिर का प्रदर्शन करते हुए गणतंत्र दिवस परेड में उत्तर प्रदेश की झांकी ने पहला पुरस्कार जीता है। यह लगातार दूसरा वर्ष था जब उत्तर प्रदेश ने पुरस्कार जीता। 2020 परेड में दूसरे स्थान पर रहा था। यहाँ तस्वीर देखिए, झांकी के सबसे आगे हिस्से में महर्षि वाल्मीकि की एक बड़ी प्रतिमा नजर आई, उनके पीछे मंदिर का मॉडल दिखा। बात करें यहाँ पर उत्तर प्रदेश की तो इसके वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है ताजमहल, फेमस डैम्स और रिवर्स में आता है Rihand dam, Rihand. National parks में आता है Dudhwa national park, tiger reserves में आता है अमनगढ़ टाइगर रिजर्व और पीलीभीत टाइगर रिजर्व। उत्तर प्रदेश की कैपिटल है लखनऊ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और चीफ मिनिस्टर है योगी आदित्यनाथ। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो इकोनॉमिक सर्वे 2021 के अनुसार इंडिया की real growth rate for financial year 21 है माइनस सेवन पॉइंट सेवन परसेंट। इंडिया ने फ्रांस के साथ मिलकर 2021 को ईयर ऑफ एनवायरनमेंट के तौर पर लॉन्च किया है। 2021 से 25 के लिए स्टार्टअप इंडिया सीड फंड के लिए 945 करोड़ रुपए अप्रूव किए गए हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के न्यू एमडी बने हैं स्वामीनाथन जानकीरमन और अश्विनी कुमार तिवारी। इकोनॉमिक सर्वे 2020-21 में बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स नाम से एक नए इंडेक्स को कंस्ट्रक्ट किया गया है। डेनमार्क के माथियास बो को इंडियन खिलाड़ियों के लिए कोच के रूप में नियुक्त किया गया है। इंडिया में एंटी लेप्रोसी डे जनवरी 30 को मनाया जाता है। National marine turtle action plan ministry of environment, forest and climate change ने रिलीज किया है। कोविड नाइनटीन परफॉर्मेंस इंडेक्स में इंडिया का रैंक 86 है और रिपब्लिक डे परेड में पहला प्राइज उत्तर प्रदेश को दिया गया है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे के। आपका पहला क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2021 के अनुसार फाइनेंशियल ईयर 21 के लिए भारत की वास्तविक जीडीपी वृद्धि दर क्या है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 में किस नए सूचकांक का निर्माण किया गया है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much.